सो, हिंट तो पहले ही देती थी इस वीडियो की मैंने Twitter पे। वेडनेसडे को आनी थी लेकिन आई थर्सडे को है। तो क्या हुआ? wwe भी तो मंडे बोल के ट्यूसडे में रो देती है। लोकेशन डिफरेंट है तो क्या हो गया? झूठ थोड़ी बोलना चाहिए। तो yes so much champions of the world मैं हूं 3dxChetan and obviously आपने गेस कर ही लिया होगा आज हम किसके बारे में बात करने वाले one of my favourite rivalries and YouTube पे आने के बाद पता चला कि किस तरह से ये इंटरनेट की भी फेवरेट राइवलरी में से एक है and that is Shawn Michaels versus Chris Jericho. अगर आप 2008 के टाइम पर नहीं थे तो कोई बात नहीं, मैं आपको बताने वाला हूं कि कितनी ग्रेट राइवलरी ये हुई थी जिसमें Shawn Michaels the legend versus Chris Jericho the legend आमने सामने आए थे। दोनों एक दूसरे को फाड़ने के लिए ही थे। एंड एक्चुअली में ये राइवलरी की शुरुआत 2003 में ही हो गई थी जब रेसलमेनिया 19 में इनके बीच मैच देखने को मिला था। Chris Jericho का फंडा shawn michaels के साथ शुरू से सेम था कि वो shawn michaels को रिटायर करना चाहते थे and that's what made this rivalry so special कि आपके पास कांस्टेंट रीजन था, कोई फालतू का रीजन नहीं था, एक सेंसिबल रीजन था कि हाँ अगर आपको गोट बनना है तो आपको एक जो पहले गोट है उसको रिटायर करना होगा। एंड सबसे बड़ी बात यह थी कि Chris Jericho and Shawn Michaels की मीटिंग से पहले Chris Jericho को नेक्स्ट shawn michaels कहा जाता था, जो कि Chris Jericho के सिर पर चढ़ गया। एंड इवेंचुअली जब shawn michaels 2002 में दोबारा से wwe में आए, ट्रिपल एच के साथ राइवलरी हुए एंड then Chris Jericho के साथ मीटिंग में आए, then पता चला Chris Jericho को कि नेक्स्ट shawn michaels से अब बात नहीं बनने वाली, क्योंकि अब shawn michaels भी इस कंपनी में और टाइम तक रहने वाले हैं, तो उन्हें कुछ तो करके नेक्स्ट shawn michaels का टैग हटवाना पड़ेगा ताकि वो फ्यूचर में आगे बढ़ सके। रेसलमेनिया 19 में इनके बीच इंस्टेंट क्लासिक देखने को मिला। I am telling you, I don't think so कि मेरे को बताने की जरूरत है इनके बीच जितने भी मैचेस हुए कितने क्लासिक रहे हैं और कितने आइकॉनिक रहे हैं, तो इसीलिए उनके आगे पीछे की स्टोरी लाइन के बारे में बात करेंगे। मैच तो सुपर्ब थे ही थे, ये मैच भी बिल्कुल वैसा ही था। shawn michaels ने यहाँ पर मैच जीता था एंड shawn michaels ने प्रूव किया कि अभी भी रुकी तो रुकी ही होने वाला है। shawn michaels के पास इतने साल का एक्सपीरियंस है, multiple times headlining pay per views. And match खत्म होने के बाद Chris Jericho के साथ हाथ तो मिलाया, लेकिन Chris Jericho को वो हार पसंद नहीं आई, इसीलिए उनके मेन पार्ट पर मार दिया Chris Jericho ने shawn michaels को। तो ऐसा जिसके बाद कोई बड़ा मोमेंट आया नहीं इस राइवलरी में, क्योंकि ऐसा अच्छी राइवलरी आगे चली भी नहीं। हालांकि एक दूसरे के साथ मैचेस हुए, टीम में भी आए होंगे, but not with that intention जो कि Chris Jericho लेकर आए थे। 2003 के ठीक पांच साल बाद 2008 में ये दोनों आमने सामने आने की शुरुआत में आ चुके थे, जब रिक फ्लेयर को हराया shawn michaels ने, जिसके चलते रिक फ्लेयर के former Revolution member Batista Shawn Michaels के साथ राइवलरी में आए एंड उसके मीडिएटर Chris Jericho बन गए थे फॉर सम रीजन। एंड जब बैकलैश में बटिस्टा वर्सेस shawn michaels के बीच हमें मैच देखने को मिला था, उसके special guest referee Chris Jericho ही थे।
एंड उस टाइम पर ऐसा नहीं था कि Chris Jericho जो है किसी से दुश्मनी लेकर आए, क्योंकि Chris Jericho का फेस टर्न हो चुका था एंड लोग उन्हें पसंद करते थे। बट मैच के दौरान हुआ क्या था, shawn michaels ने स्वीट चिन म्यूजिक मार दी थी, लेकिन उस स्वीट चिन म्यूजिक से पहले माइकल्स को थोड़ी सी इंजरी हो गई थी एंड Chris Jericho को लगा कि शायद shawn michaels चोटिल है इसीलिए वो लड़ नहीं पाएंगे, लेकिन shawn michaels ने अचानक से स्वीट चिन म्यूजिक मारी, जिसके चलते shawn michaels ने मैच तो जीता, लेकिन Chris Jericho को ये बात खटकने लगी कि यार shawn michaels ने ऐसे मैच क्यों जीता, क्योंकि Chris Jericho को लगा कि shawn michaels ने झूठ में एक्टिंग करी है ताकि वो बटिस्टा को out of nowhere sweet chin music मार के हरा सके। खैर ऐसी छोटी मोटी खट्टी मीठी बातें करते हुए Shawn Michaels and Chris Jericho के बीच एक फ्रेंडली मैच देखने को मिला जजमेंट डे में, जिसमें shawn michaels बताने वाले थे कि देखो यार मेरा पैर सही है, मेरे को पहले इंजरी हुई थी लेकिन फिर सही हो गया था। बट जजमेंट डे में भी वही हुआ जो रेसलमेनिया 19 में हुआ, shawn michaels ने Chris Jericho को हराया, but this time Shawn Michaels and Chris Jericho ने हाथ मिला लिया। लास्ट टाइम की तरह नहीं हुआ कि किसी ने धोखा दे दिया हो। एंड जो उसका अगला पेपर व्यू आया उसमें हमें बटिस्टा वर्सेस shawn michaels के बीच स्ट्रेचर मैच देखने को मिला, जिसमें बटिस्टा ने बुरी तरह shawn michaels को हराया। और फिर उसके ठीक अगले पेपर व्यू में नाइट ऑफ चैंपियंस में Kofi Kingston versus Chris Jericho के बीच इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप मैच देखने को मिला था। लेकिन उसके पहले हुआ क्या था, वन नाइट स्टैंड का जो पेपर व्यू हुआ था जिसमें हमें बटिस्टा वर्सेस shawn michaels का मैच देखने को मिला था, उसके अगले रॉ में Chris Jericho ने लिया अपना हील टर्न, जब उन्होंने हाईलाइट रील में बुलाकर shawn michaels को अटैक किया, जेरिट्रॉन टीवी पर बजा दिया, जहां से कैरेक्टर शिफ्ट हो गया Chris Jericho का एंड उनका करियर चेंजिंग गिमिक आया। आई थिंक बेस्ट गिमिक कहूंगा मैं Chris Jericho के करियर का वही वाला था। एंड वहां से Chris Jericho ने जो शिफ्ट लिया because of Shawn Michaels, क्योंकि उनके सामने shawn michaels थे, उन्हें वो हराना चाहते थे, कंपनी से निकालना चाहते थे और वही जो टैग उन पर लग रहे थे वो हटाना चाहते थे और बताना चाहते थे कि वो क्यों बेस्ट है। और साथ ही साथ shawn michaels चीटिंग से भी जीत रहे थे, तो उन्हें लग रहा था कि यार ये चीटिंग से जीत रहे हैं तो इन्हें चीयर क्यों मिलती है, that is the reason. And इस गिमिक के साथ वो इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप डिफेंड करने पहुंचे against Kofi Kingston at Night of Champions, जो कि करियर चेंजिंग मोमेंट था फॉर कोफी किंगस्टन, क्योंकि shawn michaels के इंटरफेरेंस के चलते Chris Jericho हार गए। इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप कोफी को मिली उनकी पहली title and Chris Jericho lose कर गए टाइटल shawn michaels की वजह से, जिसके चलते नेक्स्ट मैच सेट था ऑब्वियसली नेक्स्ट पेपर व्यू के लिए, और वो आया ग्रेट अमेरिकन बैश में। ग्रेट अमेरिकन बैश के पेपर व्यू में खैर जितने भी अब मैचेस हुए थे सब में लांस केड की इंटरफेरेंस देखने को मिली, जो कि Chris Jericho के साइड किक थे। For some reason I don't know, मैं उस टाइम पर भी सोचता था कि यार ये क्यों है, कौन है। एंड इस मैच में Chris Jericho ने लिटरली कुत्ता बना दिया shawn michaels का, बहुत मारा, क्योंकि shawn michaels की जो आई इंजरी थी वो उन्हें कॉस्ट कर गई। Chris Jericho ने एक ऐसी कोहनी मारी थी जिसके चलते shawn michaels की वो आंख जो थी वो और भी ज़्यादा खराब हो गई एंड वहां से खूनम खून हो गया। एंड Chris Jericho ने मैच भी जीता नॉकआउट की वजह से, रेफरी को बंद करवाना पड़ा मैच क्योंकि जेरिको रुक नहीं रहे थे, क्योंकि जेरिको का फंडा सेम था कि यार ये बंदा बस खत्म हो जाए, मैं नहीं चाहता कि अब shawn michaels एग्जिस्ट रखे। फिर क्या था, ऐसी ग्रूसम इंजरी के बाद समर स्लैम 2008 में shawn michaels आते हैं अपनी वाइफ के साथ And that was very emotional कि भैया अब रिटायर होने वाले shawn michaels नहीं देखने को मिलेंगे। उस टाइम पर हमें भी थोड़ा अजीब सा लग रहा था कि यार सही में जाने वाले हैं क्या, बट नहीं, Chris Jericho को खुद को उंगली करने का मन हुआ, आए प्रोमो कट करने एंड उस दौरान Chris Jericho ने मुक्का मारना चाहा shawn michaels को, shawn michaels ने डॉज किया और उनकी वाइफ को लग गया। And that was the turning point of this story line. अचानक से ये स्टोरी लाइन और भी ज़्यादा पर्सनल हो गई जब वाइफ को इंक्लूड कर दिया गया। Chris Jericho was looking like a piece of shit, जिन्होंने जिन्होंने पता था कि हाँ क्या कर दिया उन्होंने, shawn michaels की वाइफ को मार दिया। एंड डिड you know इसके बारे में एक फैक्ट कि Chris Jericho ने यहाँ पर एक्चुअली में हिट कर दिया था, गलती से मिसकम्युनिकेशन हो गई, जिसके चलते Chris Jericho को पता था कि अब shawn michaels का गुस्सा झेलना पड़ेगा बैक स्टेज में, पर shawn michaels ने ऐसा कुछ नहीं किया। इनफैक्ट इसने इस राइवलरी को फ्यूल करने में मदद किया। शायद अगर ये सेगमेंट ना होता तो अगले जो मैचेस आने वाले हैं वो उतने इंटरेस्टिंग ना होते। तो अगला जो मैच आया अनफॉरगिवन में, that was literally the duplicate match जो हमने ग्रेट अमेरिकन बैश में देखा था, बट रिजल्ट वाज डिफरेंट क्योंकि इस बार shawn michaels ने Chris Jericho को बुरी तरह नॉकआउट करके हराया in an unsanctioned match. Almost आधे घंटे का क्लासिक देखने को मिला था ये। shawn michaels ने नॉकआउट से Chris Jericho को हराया। हाउएवर इस पेपर व्यू में रियल विनर निकल कर आया Chris Jericho, क्योंकि जब इतना पिटने के बाद भी पेपर व्यू के मेन इवेंट में वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप जीती। यस, चैंपियनशिप स्क्रैम्बल मैच हुआ था Batista versus Kane versus Jericho versus JBL versus Rey Mysterio के बीच, एंड Chris Jericho ने वहां पर टाइटल जीती। ऑब्वियसली इस मैच में सीएम पंक टाइटल डिफेंड करने वाले थे, लेकिन उसके पहले रैंडी ऑर्टन ने उनको बजा दिया, जिसके चलते Chris Jericho हुए रिप्लेस एंड ये बन गई थी एक तरह से वेकेंट चैंपियनशिप के लिए मैच। Chris Jericho ने यहाँ पर मैच जीता एंड ये मैच भी जीतना स्टेक बढ़ा दिया उनके नेक्स्ट मैच के लिए। हाउएवर ऐसा लग रहा था कि शायद अब मैच ना ही हो, बट जिस तरह से shawn michaels ने विक्ट्री ली थी, भाई उन्हें वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप भी चाहिए थी। एंड बहुत बार वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप का जिक्र हुआ था इस राइवलरी के दौरान कि मैंने कितने सारे मल्टीपल हेडलाइन किए हैं, अरीना सेल आउट किए हैं और तुमने क्या किया है, ऐसा कहा था Chris Jericho को shawn michaels ने। एंड Chris Jericho का टाइम था प्रूफ करने का उन्हें रॉन्ग। तो फाइनली नो मर्सी आया deciding factor for Chris Jericho and Shawn Michaels rivalry, जहां पर हमें देखने को मिला ladder match main event for the world heavyweight championship. Ladder का इतना अच्छा यूज शायद हमने नहीं देखा था। ये दोनों सुपरस्टार जाने भले ही लैडर के लिए ना जाते हो, ऑब्वियसली shawn michaels ने शुरुआत लैडर से ही करी थी, बट जो स्टोरी टेल करी है इन दोनों सुपरस्टार्स ने, it shows कि Shawn Michaels is not actually a good worker, but वो स्टोरी रिंग के अंदर टेल कर सकते हैं बहुत ईजिली। बट एंडिंग के मोमेंट्स में वही था, Chris Jericho ने चैंपियनशिप जीत ली जस्ट बिकॉज लांस केड के इंटरफेरेंस देखने को मिली थी।
फाइनल के जो मोमेंट्स थे वो काफ़ी आइकॉनिक थे जब दोनों टाइटल के लिए लड़ रहे थे, लैडर के ऊपर चढ़ चुके थे and Chris Jericho was the better man to win the title. So ये इस राइवलरी की वजह से बहुत सारे आइकॉनिक मोमेंट्स देखने को मिले। राइवलरी ऑफ द ईयर का अवार्ड भी मिला पीडब्ल्यूआई की तरफ से, डेव मेल्टजर ने भी इसको अवार्ड दिया फोर एंड हाफ स्टार्स का, और मैच ऑफ द ईयर का अवार्ड भी उन्हें ही दिया। और जो स्लैमीज अवार्ड होते हैं 2008 में जो पहली बार इंट्रोड्यूस हुए आफ्टर 11 लॉन्ग ईयर्स, उसमें भी Chris Jericho बने superstar of the year just because of this act. Can you imagine, ये छोटा सा जो एक्ट था इस पूरे ने Chris Jericho को दिला दिया सुपरस्टार ऑफ द ईयर का award. So yeah overall I think this rivalry was obviously मेरे बचपन में हुई थी तो मेरे लिए तो बहुत बढ़िया है, मेरे बिल्कुल क्लोज है। मेरे पापा के फेवरेट Shawn Michaels थे, मेरा ऐसा सच कोई फेवरेट नहीं था, बट स्टिल मैं इतना था कि एक बार को उस पेपर व्यू में जेफ हार्डी का मैच नहीं देखना, लेकिन ये वाला मैच देखना था। So we can understand the intensity of this match. Anyways, आपके क्या थॉट्स हैं इस राइवलरी पर? क्या आप थे उस टाइम पर? आपको कैसे लगे ये राइवलरी? कमेंट्स में लिख कर बताओ। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।